नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे बचे हुए जो आटा होता है ना, उससे एक नाश्ता, जो कि आप दो प्रकार का नाश्ता बना सकते हैं और उससे बहुत ही बढ़िया tea time snacks बन जाता है। अगर आपको घर में कचौड़ी पकौड़ी बनाने का दिल करे। इसके लिए हमें क्या करना है, दो उबले हुए आलू हैं। ये भी आलू क्या मैं क्या करती हूँ, जब भी दाल बनाती हूँ दो आलू ज़रूर डाल देती हूँ। या तो आप उसका भरता बना लीजिए या किसी सब्ज़ी में यूज कर लीजिए या आप कुछ नाश्ता बना सकते हैं। तो ये आलू का कलर इसलिए पीला लग रहा है क्योंकि ये दाल में बना हुआ है। तो इस तरह से देखिए ये आलू हमारा कद्दूकस हो गया, क्योंकि हमें बिल्कुल स्मूथ आलू चाहिए। इसमें क्या करेंगे, दो हरी मिर्च डाल देंगे, आधा प्याज डाल देंगे, थोड़ा सा गाजर भी ग्रेट करके इसमें हम डाल देंगे। बस आलू का गुठली वगैरह नहीं होना चाहिए, स्मूथ होना चाहिए। अब डालेंगे यहाँ पे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, स्वाद अनुसार नमक। इसके बाद लेंगे ये हमारा है आमचूर का पाउडर। किसी भी आलू का नाश्ता में अगर आमचूर का पाउडर डालिए तो ये बहुत अच्छा बैलेंस करता है आलू का मीठापन को। और ये है गरम मसाला आधा छोटा चम्मच। अब इसमें डालेंगे ये है कॉर्नफ्लोर, दो छोटा चम्मच है। ये डालने का ये मकसद है कि हमारा आलू जो है जब तेल में जाएगा तो ये बिखरेगा नहीं, ये आलू को बाइंड करके रखेगा, होल्ड करके रखेगा। तो इसलिए इसमें कॉर्नफ्लोर डालना बहुत ज़रूरी है, ज़्यादा नहीं। दो आलू है तो दो चम्मच आप डाल दीजिए, काफ़ी होगा। तो इस तरह से देखिए ये आलू का मसाला जो है ना हमारा बनके स्मूथ वाला वो बनके तैयार हो गया है। तो ये आलू का मसाला तैयार हो गया है, तो इसे हम साइड में रख देंगे। अब क्या है कि ये मैं शाम में नाश्ता बना रही हूँ, तो ये सुबह वाला आटा है जो बच जाता है, तो इसे क्या करते हैं हम लोग फ्रिज में रख देते हैं, शाम में रोटी वगैरह बना लिए। तो ये वही आटा है, आप इसके जगह पे मैदा का भी बना सकते हैं। मैदा में मोयन डाल करके अजवाइन, मंगरेला, थोड़ा सा नमक, तो इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे मंगरेला है और आधा छोटा चम्मच अजवाइन। इससे के आटे में थोड़ा सा स्वाद आ जाएगा, थोड़ा क्रश करके डाल देंगे। बिल्कुल थोड़ा सा नमक डालेंगे आटे में। और इस आटे को थोड़ा सा हमें खास्ता बनाना है तो एक चम्मच हम इसमें घी डाल देंगे, या आप तेल भी डाल सकते हैं। और दो तीन चम्मच हम सूखा आटा डाल करके इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे आटे को। और ये आटा थोड़ा सॉफ्ट है तो ये थोड़ा हार्ड भी हो जाएगा। तो इसमें जितना ज़रूरत हो दो तीन चम्मच और आटा मिक्स कर लीजिए। और ये बचे हुए आटे से बहुत ही अच्छा आप नाश्ता बना सकते हैं।
तो इस तरह से हम इसे मिक्स करते हुए थोड़ा सा आटे को मिला लेंगे, जिससे कि इसमें नमक, घी सब अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो ये आटा जो है हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है और ये पहले से थोड़ा टाइट भी आटा हो गया है, बस ऐसा ही चाहिए हमें। अब क्या करेंगे, इसको हमें बेलना है। तो आटे को चिकना करने के बाद इसमें हम तीन लोई बनेगा और इसे अच्छी तरह से गोला बनाते हुए आटे में डस्ट करके इसकी हम बड़ी सी रोटी बनाएंगे बेल करके। तो इस तरह से आप नाश्ता अगर ज़्यादा बनाना हो तो आप मैदे के आटे में भी, मैदे से भी बना सकते हैं और इसी तरह से सारा प्रोसेस यही रहेगा, बना के आप इसे रख सकते हैं। तो रोटी से थोड़ा सा हमें मोटा बेलना है, बहुत पतला भी नहीं बेलना है। तो देखिए पूरे चकले के साइज़ का हमने तैयार कर लिया है। तो ये रोटी की मोटाई देख लीजिए, बस वैसे ही बेल करके। अब क्या करेंगे, बीचों बीच एक छोटा सा कटोरी डाल देंगे जिसमें हमें आलू का मसाला नहीं लगाना है, प्लेन छोड़ना है, इसलिए हमने यहाँ पे कटोरी लगा दिया। अब आलू का जो मसाला है उसको हम चार बड़ा चम्मच इस रोटी में अच्छी तरह से फैला लेंगे। और यही जो मसाला है ना, टेस्टी सा मसाला हमारे नाश्ते को बहुत ही बढ़िया बनाएगा, टेस्टी बनाएगा। तीखा वगैरह जो है, नमक आप अपने स्वाद अनुसार इस किसी भी चीज़ में डालिए। और इस आलू को चारों साइड हम अच्छी तरह से फैला लेंगे, बिल्कुल इसी तरह से। इसके बाद इस कटोरी को हम हटा लेंगे। अब इसको हमें छोटे-छोटे पीसेस में कट करना है। तो बीच से ऐसे कट कर लेंगे, फिर इसके बीच कट कर लेंगे। जैसे हम चार पीस तैयार कर लिए हैं। अब इसी तरह इसके बीचों बीच हम आठ पीस तैयार कर लेंगे। और आठ के बाद क्या करेंगे, हम सोलह पीस तैयार करेंगे। सबके बीचों बीच एक एक बार और कट लगाएंगे और इस तरह से हम सभी को हम छोटे-छोटे से नाश्ते के रूप में हम तैयार कर लेंगे। आप चाहे तो बड़ा-बड़ा पीस भी कर सकते हैं, लेकिन बहुत बड़ा अच्छा लगेगा नहीं, और छोटा-छोटा रहेगा तो बहुत ही आसानी से बहुत खस्ता सा हमारा तैयार हो जाएगा। ये देखिए बड़ा पीस है, अगर बड़ा-बड़ा बनाएंगे तो इस तरह से तैयार होगा, लेकिन मैं बनाऊंगी छोटा-छोटा, बहुत प्यारा प्यारा सा।
तो इस तरह से एक किनारा से हम लेते हुए इसे टाइटली थोड़ा सा फोल्ड कर देना है, बस इसी तरह से। अब बीच में थोड़ा सा पानी लगा देंगे ताकि अच्छी तरह से उसका एंड है ना वो चिपक जाए। बस टाइटली थोड़ा थोड़ा रोल करते हुए लास्ट में इसे अच्छी तरह से दबा देना है। तो बस इसी तरह से बहुत ही आसानी से आपका ये जो नाश्ता है ना तैयार हो जाएगा। इसे चाय के साथ आप खा सकते हैं। बस बहुत ही आसान है और इस तरह से आप इसे तैयार कर लीजिए। और तैयार करने के बाद ये हमारा इसे फ्राई करना है। तो इसे रिफाइंड ऑयल में हम गर्म करने के बाद तेज़ गर्म करके इसे हम बिल्कुल स्लो कर देंगे। और इसे हम जिस तरह से आप समोसा वगैरह तलते हैं ना, बस उसी तरह से हमें तलना है। तो इस तरह से डालने के बाद थोड़ी देर के बाद इसे हम पलटते हुए इसे बहुत ही करारा सा सेक लेंगे, हम फ्राई कर लेंगे इसको पलटते हुए। तो झटपट सा हमारा जो ये नाश्ता है ना बनके तैयार हो जाएगा। तो इसका स्वाद जो है ना समोसा की तरह लगता है, क्योंकि समोसे का ही आलू है ये। तो इसका देखिए कलर कितना अच्छा सा हो गया है। और इसके बाद हमें इसे निकाल लेना है। तो पाँच से छः मिनट लगे हैं बिल्कुल धीमी आंच में। दूसरा बैच भी है, इसे भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे और निकाल लेंगे। तो देखिए ये झटपट सा हमारा ये नाश्ता बनके तैयार है। इसकी आवाज़ देखिए बहुत ही खस्ता सा और बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता हमारा जो है गेहूं के आटे का बनके तैयार हो गया है। तो आपको इस, इसकी रेसिपी कैसी लगी, अगर अच्छी लगी होगी तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें।